Good thoughts, good words, good deeds, यही होना चाहिए हमारे लाइफ का motto. Welcome back to Eternal Health. मैं हूं शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेद आचार्य Dr Partap Chauhan, जो कि दे रहे हैं आपके सवालों का आयुर्वेदिक उपचार दूरभाष के माध्यम से। साथ ही साथ आपको समझा रहे हैं Sadvritta यानी गुड कॉन्डक्ट के बारे में। तो आप भी हमें कॉल कीजिए ऑन 01294088 152। डॉक्टर साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आप बताने जा रहे थे कि what is the main goal of life.
जी। देखिए, ह्यूमन जो लाइफ है, हमारा जो मानव जन्म हमको मिला है, इसका मुख्य उद्देश्य केवल और केवल यही है कि हमें रियलाइज़ करना चाहिए कि मैं आत्मा हूँ, I am soul, और मैं इस शरीर में कुछ दिन के लिए हूँ।
जी।
ये बिल्कुल फैक्ट है, सत्य बात है, इसको कोई झुटला नहीं सकता।
हम्म, हम्म।
थोड़े से समय के लिए मैं इसके अंदर मेहमान हूँ और जितने दिन मैं इसमें रहूँ इससे कुछ अच्छा कार्य करूँ।
जी।
लेकिन टोटली अपोजिट ही करते हैं हम, दिन भर इसके साथ जो है छेड़खानी करते हैं, इसको डिस्ट्रॉय करने पर तुले हुए हैं।
हम्म, हम्म।
इसलिए मैं कई बार कहता हूँ कि हमारा जो बुद्धि है, जो हमारी जो इंटेलिजेंस है, वो काम नहीं कर रही है या हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। इसलिए आयुर्वेद में भी इसको कहा गया है प्रज्ञापराध, बुद्धि का दुरुपयोग।
जी। जी, जी। अ, इसी के साथ मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि Sadvritta का हमारे स्वास्थ्य के साथ में क्या संबंध है?
हमारे यहाँ जो स्वास्थ्य है या जो हेल्थ है, उसकी परिभाषा में एक बड़ी अच्छी लाइन आती है, प्रसन्न आत्मेंद्रिय मना स्वस्थ इत्य विधीयते।
हम्म, हम्म।
स्वस्थ किसको बोलते हैं? जिसकी आत्मा प्रसन्न हो, जिसका मन प्रसन्न हो, जिसकी इंद्रियां प्रसन्न हो। केवल शरीर से नहीं है कि आपको मान लो कोलेस्ट्रॉल आपका नॉर्मल है। आजकल लोग जाते हैं टेस्ट कराते हैं, कहते हैं जी सारे टेस्ट नॉर्मल हैं, तो डॉक्टर कहते हैं कुछ भी नहीं है आपको, लेकिन अंदर बहुत सारी गंदगी है, मन गंदा है, इंद्रियां भी जो गंदी हैं और आत्मा आपकी प्रसन्न नहीं है, तो उसको हमारे आयुर्वेद की दृष्टि से स्वस्थ पुरुष नहीं कहते हैं।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसलिए जो है Sadvritta का इम्पोर्टेंस यहाँ आता है।
जी।
अगर कोई चोरी करेगा, कोई हिंसा करेगा, वायलेंस कर रहा है, कोई किसी को मार रहा है, पीट रहा है, किसी को टॉर्चर कर रहा है, किसी को एक्सप्लॉइट कर रहा है, बहुत चलता है आजकल ऐसा, तो उसको हम जो है स्वस्थ नहीं कहते हैं आयुर्वेद के हिसाब से।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
वो स्वस्थ पुरुष नहीं है क्योंकि उसकी आत्मा प्रसन्न थोड़ी। अगर आप, आप झूठ बोलेंगे, आप अगर चोरी करेंगे तो आपकी आत्मा प्रसन्न थोड़ी होगी।
हम्म, हम्म। जी।
आप कह सकते हैं कि शायद कि मन, मन प्रसन्न होगा, लेकिन वास्तव में मन भी प्रसन्न नहीं होता।
जी।
मन जो है वो एक ऐसी स्थिति में होता है कि उसको खुद ही मालूम नहीं है वो क्या कर रहा है।
हम्म, हम्म।
मैं एक अक्सर इसका उदाहरण देता हूँ कि जैसे एक व्यक्ति किसी ने शराब पी होती है ना और बहुत नशे में धुत होता है जो, उस तरह से हमारा मन हो चुका है आज।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो वो ऐसे काम करके उसको लगता है कि मुझे आनंद आ रहा है, इसमें मज़ा आ रहा है, कोई चोरी करना, चीटिंग करना किसी का, आजकल बड़े-बड़े स्कैम हो रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी। फिलहाल देखते हैं कि हमारे अगले कॉलर की क्या समस्या है।
जी बिल्कुल।
हेलो।
नमस्कार जी, welcome to eternal health.
हाँ हाँ नमस्कार ऐसा है।
अपना नाम बताएंगे प्लीज, आपका शुभ नाम,
हेलो। हाँ मैं हाँ मैं बोल रहा हूँ बी डी दीक्षित।
कहाँ से?
कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं बोल रहा हूँ उत्तर प्रदेश यूपी से बोल रहा हूँ।
हाँ जी बोलिए दीक्षित जी, क्या समस्या है आपकी?
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा नम डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
ऐसा है कि साहब हमको यानी पेट हमारा साफ़ नहीं होता सुबह।
अच्छा
हाँ कभी कभी प्रेशर भी नहीं मालूम पड़ता उसके लिए हम गुनगुना पानी पीते हैं।
जी,
और उसके बाद होता भी है तो थोड़ा यानी कई बार जाना पड़ता हमको है।
अच्छा, दो तीन बार जाना पड़ता है, उससे भी ज़्यादा जाना पड़ता है?
हाँ दो तीन बार तक जाना पड़ता है ये उसके लिए हमने कुछ दवाइयाँ भी ली हैं जैसे आपके मतलब यानी त्रिफला चूर्ण लिया है छोटी और छोटी हरड़ का चूर्ण लिया है।
देखिए, और उससे देखिए आपको समझना क्या है, सबसे पहले दो चीज़ें होती हैं, आपके माध्यम से मैं सभी दर्शकों को बता दूं, ये जो कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन है, इसका अर्थ लोगों को मालूम नहीं होता।
जी। जी।
कुछ लोग बोलते हैं हमें कब्ज़ है।
जी।
कब्ज़ का अर्थ होता है कि जब आपको मोशन आए ना बिल्कुल भी, और अगर आए तो बड़ी मुश्किल से आए और बहुत हार्ड और बहुत सख्त जब आपका मल होता है उसको कहते हैं कब्ज़।
हाँ। हाँ।
लेकिन जब आपको कई बार जाना पड़ता है, एक बारी में पेट साफ ना हो, तीन चार बार जाना पड़ता है, उसको कब्ज़ नहीं कहते, उसको हमारे आयुर्वेद में कहते हैं अजीर्ण इंडाइजेशन, यानी कि आपका पाचन जो है वो ठीक नहीं है और जो आप खाना खा रहे हैं वो पूरी तरह से पच नहीं रहा है।
अच्छा। हाँ। जी। हाँ। अच्छा।
जब वो पूरी तरह नहीं पचता है तो कच्चा जो भोजन रह जाता है उससे आम बनता है, और, और वही आम देखो उसको हम कहते हैं जहाँ पहुँच गए आम हो गया काम तमाम।
जी। हाँ आम बनता है साहब।
तो वो आम जब आपकी आंतों में चिपक जाता है तो आपका मल एक बार में नहीं निकलेगा, बार बार आपको जाना पड़ेगा।
जी।
कई बार खाना खाने के बाद भी आपको लगा रहेगा कि आपका पाचन जो है वो अभी मल जाना पड़ेगा, अभी मल शुद्धि नहीं हुई है।
हाँ।
तो इसको अजीर्ण कहते हैं, इंडाइजेशन।
जी।
सबसे पहले अपना भोजन नियंत्रण करिए।
जी।
आप जो अगर कोई हैवी चीज़ें खाते हैं, यूपी में लोग बड़ी कचौड़ी वगैरह बहुत खाते हैं,
और साहब मैं नहीं खाता हूँ कचौड़ी वगैरह।
और आप तो दीक्षित हैं तो आप शायद मिठाई भी खाते होंगे।
<laughs> मिठाई बहुत कम बहुत रेयर।
चलो अच्छी बात है, मैं ऐसे आपसे मजाक कर रहा हूँ। लेकिन आप अपने भोजन को देखें, अगर आप जो है हल्का भोजन भी खा रहे हैं और वो भी नहीं पच रहा है तो इसका मतलब आपकी अग्नि जो है, आपकी जो जठराग्नि है, पाचक शक्ति जो है, उसको हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा। उसके लिए एक आपको सिंपल सा फार्मूला बताता हूँ। आपने तिरफ हाँ जी,
डॉक्टर साहब ऐसा है हेलो। ऐसा है कि साहब खाना तो हमें सब यानी खाते हैं खूब भूख लगती है पचता है।
हाँ, नहीं नहीं पच, ये आपका, ये यही आपका जो है एक तरह का एक मिसकॉन्सेप्शन है आपको।
और हेलो।
बहुत लोग मेरे पास आते हैं ये कह करके जी हमें भूख बहुत अच्छी लगती है जी, हमारा खाना पच जाता है।
अच्छा अच्छा।
ये गलत है। खाना पचना, भूख लगना और पेट साफ होना, तीनों एक साथ जुड़े हुए हैं।
जी।
जब आपका पेट एक बार में साफ नहीं हो रहा है तो आपका खाना नहीं पच रहा है। भूख भले ही आपको लगती होगी, कोई बात नहीं, भूख माइंड में भी लगती है कई बार, पेट नहीं मांग रहा है लेकिन सामने दिखा अच्छा खाना तो खा लेते हैं उसको, और दो घंटे बाद फिर कोई देता है फिर खा लेते हैं, फिर एक घंटे बाद फिर खा लेते हैं। तो ये इसको समझने की ज़रूरत है। आपको एक बहुत बढ़िया नुस्खा मैं बता रहा हूँ। नुस्खा क्या है, एक पाउडर होता है आयुर्वेदिक, एक चूर्ण है लवण भास्कर चूर्ण।
जी।
लवण भास्कर चूर्ण आप सेवन करिए, आपका काम त्रिफले से नहीं होगा। त्रिफला लेते हैं कब्ज में, लेकिन आपको है अजीर्ण, और अजीर्ण के लिए आपको चाहिए पाचक औषधियाँ जो आपके पाचन को बढ़ाएं। तो लवण भास्कर चूर्ण लीजिए और दिन में तीनों समय जब आप भोजन करते हैं उसके पश्चात गुनगुने पानी से एक चम्मच त्रिफला चूर्ण सेवन करें तो आपका दो तीन सप्ताह के अंदर बड़े अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, आपको चमत्कारिक रिजल्ट मिलेंगे। और इस समय में कोशिश करिए भोजन थोड़ा सा जो है लघु, जिसको बोलते हैं हम, मूंग की दाल, लौकी, तोरी, टिंडा, पेठा, करेला, परमल, इस तरह की सब्जियां। ज़्यादा आलू नहीं खाना है, बहुत ज़्यादा जो है।
हेलो डॉक्टर साहब मैं साहब ये मैं ये लौकी तोरई और ये मूंग की दाल यही ज़्यादातर लेता हूँ और अभी कुछ दिन हेलो।
हाँ जी, बहुत अच्छी बात है, तभी तो हम आपको कह रहे हैं कि आप इतना सब कुछ कर रहे हैं फिर भी आपका पाचन जो है कमज़ोर है, इसका मतलब उसको औषध चाहिए। अभी लवण भास्कर चूर्ण आप सेवन करिए, चार सप्ताह इसको सेवन करके हमारे इसी नंबर पर फ़ोन करिए, हमारे डॉक्टर से बात करिए। अगर आपको लाभ नहीं मिलेगा इसका मतलब आपको ग्रहणी दोष हुआ है, आपको कोलाइटिस हो गया है, फिर आपकी चिकित्सा हमें करनी पड़ेगी। उसके लिए हम आपको स्पेसिफिक दवाई बना करके भेजेंगे। बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपके स्वास्थ्य का हमें पूरा ख्याल है और आपको हम आयुर्वेद से बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक करेंगे।
ठीक है जी, थैंक यू, गुड बाय. तो डॉक्टर साहब हमारे टॉपिक पर लौट कर आते हैं।
देखिए लॉट टॉपिक से पहले मैं ये देखिए कितना अच्छा अच्छा डिस्कशन हुआ और मुझे उम्मीद है कि दर्शकों को कई चीज़ें क्लियर होंगी।
जी जी बिल्कुल।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं ऐसे लाखों करोड़ों की तादाद में जिनको कुछ मालूम नहीं है अपने पेट के बारे में। उनको लगता है कि पेट साफ नहीं हो रहा लेकिन समस्या कुछ और है। तो ये अच्छा बहुत डिस्कशन रहा और हमने इस माध्यम से ये समझाया कि पाचन जो खराब होता है तो आम बनता है।
जी बिल्कुल।
कब्ज़ होती है कब? कब्ज़ होती है जब वात का प्रकोप होता है। बहुत वायु अगर आंतों में बन जाए तो वायु जो है अपने मल को सुखा देती है, हार्ड स्टूल्स होते हैं।
हम्म हम्म। जी जी जी।
या कई बार लोग कहते हैं जी मुझे दो तीन दिन तक मोशन ही नहीं होता है, और होता है तो बड़ा हार्ड होता है, तो वहाँ वात का प्रकोप है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
ये जो आपका अजीर्ण जो हुआ है इसमें पित्त से भी हो सकता है, कफ से भी हो सकता है, वायु से भी हो सकता है, तीनों चीज़ों से हो सकता है।
जी।
तो इसलिए बहुत अच्छा डिस्कशन मेरे ख्याल से रहा और अब हम लौटते हैं Sadvritta पर।
जी जी। जी, और हम Sadvritta पर लौटेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
जी बिल्कुल।
तो दर्शकों आप हमें कॉल कीजिए, हमारा नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।